सब्सक्राइब कीजिए parveen silai centre चैनल को और क्लिक कीजिए बेल आइकन पे ताकि हमारी हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Hello friends, welcome to my channel Parveen Silai centre. देखो ये लिए हमने आज कार्ड, और कार्ड के हम आपको बताएंगे गलों के पैटर्न बनाने और किस तरह से हम गलों के पैटर्न बनाते हैं। देखो इस कार्ड को हमने इस तरीके से मोड़ लिया है, ये हमने अपनी साइड से इसको फोल्ड किया है। और नॉर्मली ढाई इंच नॉर्मल होता है गला, खुल के पाँच इंच हो जाता है। और अब मैं यहाँ पर लगाऊंगी तीन इंच का निशान। आप तीन का भी लगा सकते हैं, ढाई का भी लगा सकते हैं। ढाई तो नॉर्मली होता ही है, और तीन का लगाएंगे तो फिर ये हमारा छः हो जाएगा खुल के। और लंबाई मैंने इसकी साढ़े छः इंच की है, लंबाई इसकी छः इंच की है क्योंकि मुझे इसमें आगे डिज़ाइन बनाना है, तो ये हमारा सात साढ़े सात इंच गला हो जाएगा। इस तरीके से इसमें निशान लगाकर और यहाँ से गोलाई देनी है। और अब कर लेते हैं इसकी कटाई, कटिंग बिल्कुल गोलाई में। ये यहाँ से गोलाई देते हुए हमें, और जिस शेप में भी हमने निशान लगाया है उसी शेप में हमें कटिंग करनी है। गोलाई देते हुए पहले हम इसको सीधा कट कर लेते हैं, एक तरह से गोल गला काट लेते हैं। और अब यहाँ से ये जो हमने निशान लगाया था, अब हम इसी पर ही कैंची चलाएंगे और इसी पर ही हम कटिंग करेंगे। और अब यहाँ से एक एक इंच का एक एक इंच की दूरी पर निशान लगाएंगे और यहाँ से इस तरीके से हमें इसमें कटिंग करनी है। ये यहाँ से अब ये हमारे गले का जो है पैटर्न कट के तैयार है। अब इससे क्या होता है कि जैसे आज हमने ये गले का पैटर्न कटिंग कर लिया है तो अब हम इसे उठा के रख सकते हैं और तब भी हम कभी गला बनाएंगे या सूट बनाएंगे अपना तो हम इससे हम अपने बुकरम पर रख के कटिंग कर लेंगे। ये यहाँ पर हम एक बटन भी लगा सकते हैं और बद्दी भी लगा सकते हैं, डोरी वगैरह फुंदना लगाकर। और एक डिज़ाइन में और बताऊंगी आपको। ये भी हमने इसी तरीके से फोल्ड किया है और ये हम यहाँ से निशान लगाएंगे ढाई इंच का और ये हमारा खुल के पाँच हो जाएगा। और ये हमने लिया है छः इंच। नॉर्मली गला छः, साढ़े छः और सात इंच का रहता है आगे का, और बैक का गला तो अपनी पसंद से कोई कितना भी बड़ा कर लेता है। अब यहाँ यहाँ से जब हम ये एक चकोर खाना बना लेते हैं, बिल्कुल चकोर, उसमें फिर हम कोई भी डिज़ाइन बना सकते हैं अपने तरीके से। और इसका हम यहीं से ही निशान पे से इसकी कटिंग करेंगे। ये यहाँ से सात इंच का निशान लेकर और फिर यहाँ से हम गोलाई देते हुए इसकी कटिंग करेंगे। वो मैंने छः वाला भी निशान आपको दिखाया है। हम छः इंच की भी इसमें कटिंग कर सकते हैं और सात इंच की भी कर सकते हैं। ये वाला जो हम कटिंग कर रहे हैं, ये वाले हम कर रहे हैं सात इंच की। आधा इंच मार्जिन में जाएगा और छः इंच हमारा गला तैयार रह जाएगा। और बिल्कुल इसी के सेफ में हमें एक एक इंच छोड़कर हमें इसमें कटिंग करनी है। ये वाला पैटर्न हमारा कट के तैयार है। अब इससे हम बुकरम का कोई भी गला कटिंग कर सकते हैं। इसे हम बुकरम के ऊपर रख के कटिंग करते हैं। अब ये देखो इस तरीके के मैंने पैटर्न बना लिए हैं ये। अब जब कभी भी हम सूट बनाएंगे तो अगर हमारे दिमाग में समझ में कोई गला नहीं आ रहा है तो हम अपने पैटर्न उठाकर देख सकते हैं कि हमें कौन सा गला बनाना है। देखो मैंने ये भी पैटर्न बनाया है।
आप जो भी दिल चाहे वही पैटर्न बना के रख सकते हो। ये हमारे हमेशा काम आता है, कभी भी हमारा दिल करता है तो हम कोई सा भी गला बना लेते हैं। अब मैं जो हाफ आस्तीन होती है, हाफ आस्तीन में भी डिज़ाइन बनाते हैं, तो अब मैं आपको वो वाला भी डिज़ाइन बना के दिखा रही हूँ। जो हमने ये गले की कटिंग की है तो उसी के सेम आस्तीन में भी डिज़ाइन बनाना होता है, तो सेम वही हम डिज़ाइन आस्तीन की भी कटिंग करके दिखाएंगे। ये इस तरीके से यही डिज़ाइन हम अपनी आस्तीन में भी बना लेते हैं। हाफ आस्तीन होती है, इसका भी इसी तरीके से हम एक पैटर्न काट के रख लेते हैं। जब हमें हाफ आस्तीन में ये डिज़ाइन बनाना होगा तो हम इसी से उसकी कटिंग कर लेंगे, तो हमारी आस्तीन का और गले का सेम डिज़ाइन हो जाएगा। ये इस तरीके से हम कटिंग कर लेते हैं। अब मैं आपको गले पे कटिंग करके दिखाऊंगी। जैसे हमने ये बुकरम लिया है तो गले को हम जो हमने पैटर्न की कटिंग की है वो वाली हम इस पे रखेंगे। देखो मैं अभी आपको दिखाती हूँ। देखो ये हमने साढ़े तीन इंच बुकरम ली है और हमने इसको फोल्ड किया है। एक साइड से जॉइंट है, जिस साइड हम बैठे हैं उस साइड ये जॉइंट है और दूसरी साइड से हम इसे कर लेते हैं खुला हुआ। और अब हम इसे देखो जिधर हमारा ये जॉइंट है उस साइड हम इसको रखते हैं नोक की तरफ से। नोक हमें अच्छे से मिलानी है इसकी, और नोक से मिलाते हुए बस यही इसका सेंटर है कि अगर हम नोक से अच्छी तरीके से मिला लेंगे तो हमारे गले की कटिंग खूब अच्छी तरीके से हो जाएगी। और इसी तरीके से हमें इसके निशान लगाने हैं और बाहर की साइड भी निशान लगाने हैं, दोनों साइड निशान लगाने हैं। अब हम इसके निशान के ऊपर से ही कटिंग करते हैं। इस तरीके से हम अपने पैटर्न जो बना के रखते हैं तो उससे हम कभी भी गले की कटिंग कर सकते हैं। कई बार ऐसा होता है हम कहीं जाते हैं और हमें कोई गला पसंद आ जाता है तो हमें क्या करना है कि हम घर पर आकर उसका पैटर्न काट के रख लेते हैं और फिर कभी भी अपने सूट बनाएंगे तो हम उसमें वही गला लगा लेंगे। आप देख सकते हैं कितने आसान तरीके से हमने इस पैटर्न से कटिंग की है बुकरम पर। आप भी इसी तरीके से बहुत आसान तरीके से बना लोगे।